नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सुबह उठकर हथेलियों को देखने से खुल सकती है किसमत जरूर अपनाएं ये अचुक उपाए दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं व्यक्ति के दिन की शुरुवात सुबह से ही होती है हर व्यक्ति चाहता है कि सुबह कुछ अच्छा देख कर ही वह उठे ताकि पूरा दिन उसके लिए शुब हो ऐसे भी कुछ लोग भगवान की तस्वीर देखकर अपने दिन की शुरुवात करते हैं तो कई लोग अपने अपने तरीके से उपाए करते हैं दैनिक जीवन में कुछ उपाए सच्चे मन से किये जाए तो उसका सकारात्म प्रभाव देखा जा सकता है जीवन में कुछ छोटे मोटे अचूग उपाए हमारे जीवन की कई परेशानियों को दूर कर सकते हैं वास्तु शास्त्र में सुभा उठकर कुछ ऐसी बाते बताई गई हैं जिनका पालन करने से हमारा पूरा दिन अच्छा हो सकता है इसके अलावा व्यप्ति के उपर ईश्वर की कृपा बनी रहती है वास्तु शास्त्र के अनुसार कुछ उपायों को प्रति दिन सुभा उठकर करने से हर परेशानी से निजात मिल सकता है आईए जानते हैं इन उपायों के बारे में सुभा उठकर दोनों हाथों की हथेलियों को देखें वास्तु शास्त्र के अनुसार मान्यता है कि सुभा ब्रह्मा मुहूर्ट में उठकर यदि व्यक्ति हाथों की हत्हेलियों को देखता है तो देवी देवताओं का आशिरवात प्राप्त करता है सुबह उठकर सबसे पहले हथेलियों के दर्शन करने से कई लाभ मिलते हैं सुबह उठकर सबसे पहले हाथों की हथेलियों को कुछ देर तक देखें फिर से एक चहरे पर तीन बार फेरे धर्म ग्रंथों के अनुसार हथेली के उपरी भाग में महालक्ष्मी, बीच में मा सरस्वती वनीचे भाग में भगवान विश्नु का स्थान होता है इसलिए रोज सुबह उठते ही सबसे पहले अपनी हथेली देखने से व्यक्ति भाग्यशाली बनता है इसके अलावा सुबह उठकर व्यक्ति को उस स्थान की भूमी को दोनों हाथों से स्पर्श करके प्रणाम करना भी शुभ माना जाता है इसका जिक्र वास्तू और जोतिष्ट दोनों में किया गया है सुभा उठकर धर्ती मा को प्रणाम करने से व्यक्ति कभी भी आर्थिक संकटों से नहीं जूचता है इश्वर की तस्वीर को करे प्रणा इन सब के बाद सुभा उठकर आप जिस भी इश्वर को मानते हैं उनकी तस्वीर देखकर वप्रणा करके आगे का काम शुरू कर सकते हैं इसे इश्वर की क्रिपा सदैव आप पर बनी रहेगी और कोई भी काम रुकेगा नहीं इसके अलावा पूरे दिन की शुरुवात खूबसूरत होती है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवात